नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, सूर्य का जो द्वादश स्थान के अंदर सूर्य अगर शुभ है तो परिणाम भी शुभ देता है। वो व्यक्ति अपने जीवन के अंदर बहुत कुछ प्राप्त करता है। लेकिन अगर नीच राशि के अंदर सूर्य है और द्वादश स्थान के अंदर है तो द्वादश स्थान में सूर्य जब नीच राशि का है तो नीच राशि में सूर्य कब आता है? जब तुला राशि में होता है। और यह 17 अक्टूबर से लेकर के 15 नवंबर तक होता है। इसमें जितने भी संसार के अंदर जो व्यक्ति उत्पन्न होंगे वो सबके ही सूर्य नीच का होता है। अब सूर्य हमारे नेत्र कारक है, हृदय का कारक है, हड्डियों का कारक है, कृषि कारक है, पिता कारक है और राज्य कारक है। सूर्य जब बारहवें स्थान के अंदर, द्वादश स्थान के अंदर जब नीच राशि में होगा तो सबसे पहली बात यह है, सूर्य से संबंधित जितने भी जो काम हैं उनके अंदर परिणाम हमारे अच्छे नहीं निकलते हैं। पिता से संबंध अच्छे नहीं रहते, राज्य से संबंध अच्छे नहीं रहते, या कोई ना कोई राजदंड या कोई भी जुर्माना ये हमें भुगतना पड़ता है। बारहवां स्थान विदेश का भी होता है, तो विदेश के अंदर असफल होना या धन को गंवा देना, विदेश में रोग से ग्रस्त हो जाना और अमानत में खयानत करने वाला आदमी होता है, आंख का रोगी और कारीगर, विधवा और नीच स्त्रियों के साथ में संबंध बनाने वाला भी हो सकता है अगर उस सूर्य के ऊपर शुभ प्रभाव ना हो, बृहस्पति शुक्र का जो है उसके ऊपर दृष्टि ना हो, तो ऐसा संभव है। पत्नी व दादी के लिए रोग कारक होता है, शत्रुओं से पीड़ित होता है और पैतृक संपत्ति जो दादा परदादा से प्राप्त जो संपत्ति है उसका भी नाश कर देने वाला होता है। अब इस सूर्य का जो इतना अशुभ परिणाम है तो उसको कम कैसे करें? देखिए, रोग को कंट्रोल करने का काम चिकित्सक का होता है। उसी प्रकार ये जितने भी उपाय हैं उनके सारे जितने जो परिणाम ग्रहों के होते हैं उनको बदल नहीं देते, लेकिन उनके परिणामों में, दुष्परिणामों में कमी ला सकते हैं। तो अब आपको सबसे पहले तो यह है कि कार्तिक की शांति करनी चाहिए, सूर्य की शांति करनी चाहिए। दूसरे नंबर पर ये जो यंत्र आप देख रहे हैं पीछे, इस यंत्र का आप निर्माण करें स्वर्ण के पत्र पर, इतनी क्षमता नहीं है तो तांबे के पत्र पर, और उसमें भी दुविधा है तो भोज पत्र के ऊपर लाल चंदन की स्याही से, अनार की कलम से आप इसका निर्माण करें। धातु के ऊपर खुदवाना पड़ता है और भोजपत्र के ऊपर लिखना पड़ता है। तो इसका निर्माण करके और आप इक्कीस हजार बार सूर्य का मंत्र जाप करके, उसमें वैदिक मंत्र हो सकता है, सूर्य गायत्री हो सकती है, पौराणिक मंत्र हो सकता है, लेकिन आप सबसे सुगम उपाय बीज मंत्र लीजिए। ओम ह्रांग ह्रीं रोंग सह सूर्याय नमः। इस मंत्र का आप इक्कीस हजार बार जाप करके और वो जो यंत्र है उसको आप लाल धागे में गले के अंदर आप उसको धारण कर लीजिएगा। दूसरे नंबर पर आप एक सौ आठ रविवार सूर्य को अर्घ दें, जल दें तांबे के पात्र से। इसके अलावा तांबे के चौकोर टुकड़े रविवार के दिन जल में आप प्रवाहित करें और सफेद चंदन से इक्कीस रविवार आपको जो है स्नान करना है। चंदन घिस करके, लकड़ी वाला ना कि डिबिया वाला, वो घिस करके जल में मिला करके स्नान करें तो सूर्य के जो दुष्परिणाम हैं वो कम होते चले जाएंगे। इक्कीस रविवार बंदरों को गुड़ खिलाएं, बहुत सुगम उपाय बता रहा हूं। और इसके अलावा अंधों को सात रविवार भोजन करवाना, अपने इष्ट देव की मूर्ति रविवार के दिन चांदी की मूर्ति वो अपने मंदिर में स्थापित करना और चलते पानी के अंदर तांबे के सिक्के जो हैं वो सूर्य के दिन यानी रविवार के दिन वो जल में प्रवाहित करना है। और एक आखिरी उपाय बता रहा हूं, शराब से एकदम दूर हो जाना है, शराब के निकट नहीं जाना है, शराबियों के भी निकट नहीं जाना है। अगर इतना आप कर लेते हैं तो सूर्य के दुष्परिणाम से आप बच सकते हैं। आपको और भी कोई जानकारी क्यों की आवश्यकता है तो इन नंबरों के ऊपर आप संपर्क करके अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आप जो भी जानना चाहते हैं वो आप जान सकते हैं। बाकी ये यंत्र भी अगर आपको बनाने में कुछ सुविधाजनक नहीं लग रहा या उसमें कोई परेशानी है तो कार्यालय से आप संपर्क करके और वहाँ ऑर्डर करके ये यंत्र आप निर्मित करवा करके मंगवा सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा-पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। हमारी website है www.Shree Vashishth dot com।